अस्सलाम वालेकुम, हाय, कैसे हो आप सब। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो एंड तक के ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में ना तो कुछ बातें क्लियर करेंगे और नीतू की वॉइस तो आप लोगों को सुननी होगी। और दूसरी बात के जो ये चल रहा है आजकल वाईटी पे, और ख़ास करके ये जो नेहा है, sachin है, मनीषा है, फिर अब उसमें नीतू भी ऐड हो गई है, तो इन सब की कंट्रोवर्सी को लेके खास करके मैं बात करूंगी भाई बहन के रिश्ते को लेके कि इन लोगों के नज़र में भाई बहन का रिश्ता कितना ज़्यादा अच्छा है और कितना ज़्यादा इन लोगों ने भाई बहन के रिश्ते को गंदा कर चुके हैं। भाई है तो बहन को दलाल बना देता है, बहन को बोलता है कि ये मेरी बहन की दलाली कर रही थी। क्यों कि ये जो नेहा का जो भाई है ना, इसने नीतू को बहन बनाया था और ये नीतू को कहता है कि तू नेहा की दलाली कर रही थी, तूने बातें छुपाई थी, तू उसको रूम देती थी, तू उसको बंद कमरे में मिलवाती थी और बहुत सारी बातें तूने छुपाई। इस तरह से उसने सारा ब्लेम उठा के नीतू के ऊपर डाल दिया। नीतू को आप लोग जानते ही होंगे, भोपाल की बहू जो बहुत अच्छी कॉमेडी वीडियो बनाती है, तो उसको इन लोगों ने सच में मजाक में ले लिए। और फिर नीतू ने भी आके एक वीडियो बनाई, उसके बारे में बात करते हैं। पहले बात कर लेते हैं भाई बहन के रिश्तों को लेके इन लोग किस तरह से मजाक बनाते हैं। जो नीतू को बहन बनाया था उसने आके उसको दलाल और पता नहीं गेमर, धोखेबाज, नमक हराम ये सब साबित कर दिया और बोल दिया कि मेरे से रिश्ता खत्म कर दो। और उसी की सगी बहन है तो भाई बना के राखी बांध के और फिर उसके साथ में जाके रंगरेलियां मनाती है, उसके साथ में बेड शेयर करती है और उसके साथ में मिल के एक प्लानिंग करती है कि मैं शादी कर लूंगी, लेकिन मैं उसको ना कभी भी है ना लेके उसके, मैं उसके घर पे नहीं जाऊंगी, मैं ससुराल नहीं जाऊंगी, मैं उसको यहीं पे रखूंगी, मैं कभी उसको अपनी वीडियो में नहीं लूंगी, मैं उसके साथ में शॉर्ट नहीं बनाऊंगी। और वही वो सचिन को भी सिखाती है कि तू भी इसी तरह से करना, तू भी अपनी बीवी मनीषा के साथ में कभी शॉर्ट वगैरह मत बनाना, उसको वीडियो में मत लिया कर। इस तरह से ये दो भाई बहनों ने अपनी अपनी अंदर की जो शैतान है उनको उजागर किया और ऑडियंस को और दुनिया को बताया कि भाई बहन का जो मुंह बोला रिश्ता होता है ना, उसके ऊपर तो रत्ती भर भरोसा नहीं करना चाहिए, खास करके आज के टाइम पे, खास करके सोशल मीडिया के टाइम पे और खास करके यूट्यूब के ऊपर बिल्कुल भी किसी के मुंह बोले भाई बहन के ऊपर विश्वास नहीं करना चाहिए। नहीं पता चलता भाई, वाईटी पे आके बहन भाई बोल रहे हैं और अकेले में बेड शेयर हो रहे हैं, रंगरेलियां मनाई जा रही है, हवस बुझाई जा रही है, इस तरह के रिश्ते। और ये चीजों के लिए लोगों की आंखें कौन खोला? इसी भाई बहन ने खोले भाई। बहन जाके अपने भाई के साथ सो जाती है, भाई जाके अपनी बहन को, जैसे कि नीतू को माना था, उसको दलाल, नमक हराम और बहुत कुछ उसने उसके ऊपर इल्जाम लगा दिए।
ये सब इल्ज़ाम लगाने के बाद में नीतू दो तीन दिन से ट्रोल हुए जा रही है, हुए जा रही है। उसने कुछ भी नहीं बोली, वो चुप रही, खामोश रही, लेकिन लोगों ने उसको जम के ट्रोल किए, उसको दलाल बोले और पता नहीं राजदार बोले और बोले कि ये बीच में थी, इसने मनीषा का घर खराब की। इतना सब हो जाने के बाद में आखिरकार नीतू की चुप्पी टूटी और उसने आके वीडियो बनाई और वीडियो में उसने आके बोली कि एक वॉइस है जिसके चलते मैं इतने टाइम से चुप थी। मीन्स के ये जो नेहा है वो नीतू को ब्लैकमेल कर रही थी वॉइस के वजह से, और वो वॉइस के वजह से नीतू अभी तलक के चुप थी। मतलब सोचो ये औरत जो बोल रहे हैं ये और इसके चमचे के सचिन इसको ब्लैकमेल कर रहा है, मनीषा इसको ब्लैकमेल कर रही है, ये इसको ब्लैकमेल कर रहा है, वो उसको ब्लैकमेल कर रहा है। भाई नेहा को कोई ब्लैकमेल नहीं कर रहा, नेहा खुद सबको ब्लैकमेल कर रही है। अब तो नीतू ने भी आके सच बता दिया कि वो ब्लैकमेल हो रही है इतने टाइम से। और जिस तरह का नीतू ने कम्युनिटी डाली थी उससे साफ पता चल रहा था कि उसने इज्जत ढांपने की कोशिश की और उसके हाथ जल गए। मीन्स के उसको सब कुछ पता था लेकिन वो ब्लैकमेल हो रही थी और वो चुप थी क्योंकि वो एक दोस्त भी थी। और दूसरी बात के अगर वो आके सच्चाई बताती तो जाहिर सी बात है जिस तरह से वो टाइम पे सरिता सिस्टर का हाल किया गया था, उसको ट्रोल किया गया था, उसको चुप करवा दिया गया था, तो क्या नीतू आके अगर सच बताती तो उसको चुप नहीं करवाया जाता, उसको ट्रोल नहीं किया जाता, उसको गालियां नहीं दी जाती? बिल्कुल उसके साथ में ये सब होता। और नीतू ने ये बात भी बोली है कि मैं चुप थी क्योंकि मुझे पता था आज नहीं तो कल ये सब कुछ आएगा सामने, क्योंकि बोलते हैं ना कि गंद है ना कभी भी छुपता नहीं है, आज नहीं तो कल सामने जरूर आता है। और भाई चोरी तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। ये इसके भाई को, नेहा के भाई को बल्कि सब कुछ पता था और वो दलाली कर रहा था अपनी बहन की और उसने सारा सच छुपा के रखा था, दुनिया के सामने आने नहीं दिया। और जैसे ही सच दुनिया के सामने आया तो उसने आके बोल दिया हाँ हाँ मेरी बहन गलत है, हम लोगों को अब जान छोड़ दो। अगर के आप लोग कुछ सोचो, ये जाहिर सी बात है कि चार पांच जने की फैमिली है, उसके अंदर अगर उसकी बहन का किसी से अफेयर चल रहा है, वो घर से गायब होती है, होटलों में रूम लेती है, इधर उधर गायब होती है, दो दो रात वो होटलों में रह के आती है या कहीं पे भी रात बिता के आती है, क्या उसके भाई को नहीं पता होगा कि उसकी बहन कहाँ गई है? जब इसने बोला कि मैं खुद नहीं चाहता था कि ये एंगेजमेंट में आए, तो उससे पहले तो हुई नहीं थी ये सारी बातें। ये सारी बातें तो वाईटी पे आई नहीं थी कि इन लोगों का अफेयर था, इन लोगों का नाजायज रिश्ता था, तो इसने पहले ही उसको कैसे रोक दिया? तो ये सारी बातें ना सोचने वाली है। जिस तरह से उसने उस दिन भी बोला था कि मैंने मनीषा को हमेशा सपोर्ट किया हूँ, किस चीज़ के लिए सपोर्ट किया? क्योंकि इसको पता था कि इसकी बहन का और सचिन का नाजायज रिश्ता चल रहा है, जो कि अभी तलक के भी चल रहा है।
क्योंकि सचिन है ना जिस तरह से कर रहा है ना कि मैं तो पागल हो रहा हूँ, मुझे तो डॉक्टर को दिखाना है, ये करना है, वो करना है। क्या लगता है आप लोगों को, किसको जताने की कोशिश कर रहा है, किसको दिखा रहा है ये सारा कुछ करके? भाई वो नेहा को दिखा रहा है, वो नेहा को दिखाने की कोशिश कर रहा है। वो आज भी नेहा के चक्कर में है, वो मनीषा को समझने की कोशिश भी नहीं करना चाहता है। और एक बार नेहा ने फिर से उसको सिग्नल दे दी ना, फिर से इन लोग है ना कुछ ना कुछ बड़ा कांड कर देंगे और मनीषा की जिंदगी हमेशा हमेशा के लिए खराब कर देंगे। और इस बार तो नेहा, जिस तरह से नेहा के भाई ने आके बोला है ना कि हाँ मेरी बहन की गलती है, अब हम इनकी जिंदगी से दूर जा रहे हैं, ये लोगों को भी बोलो हमारे से दूर रहे। और बाद में उसने एक स्टेटमेंट दिया, आगे से अगर इनका तलाक होता है या इनका घर खराब होता है तो उसमें मेरी बहन जिम्मेदार नहीं है। मीन्स के वाईटी पे इन लोगों ने रिश्ता तोड़ दिए, लेकिन पीछे से वही नेहा जाके उसको प्रवोक करके सचिन को तलाक दिलवाती है मनीषा से, और फिर बोलते हैं कि हम हमने तो रिश्ता खत्म कर दिए थे, तो उसने तलाक दिया है तो उससे पूछो। ये सारी गेम चल रही है इन लोगों की। तो वही गंदी गेमें खुद लोगों की चल रही है, खुद लोग दलाल बने हुए थे, खुद लोगों ने सारा कांड किए, खुद की बहन इस तरह की बच्चलन औरत निकली और देखो तो दूसरों के ऊपर ब्लेम डाल रहे। भाई तुम्हारी बहन क्या दूध पीती बच्ची थी कि नीतू ने उसको रूम दी और उसने जाके अपने भाई के साथ में बेड शेयर कर ली? शर्म नहीं आई तुझे बोलते हुए? और नीतू की भी यहाँ पे गलती है, जब नीतू को सच पता चला वही टाइम पे नीतू को चाहिए था कि अगर सच बताने से पीछे हट भी रही थी ना, कम से कम इससे रिश्ता तोड़ देना चाहिए था। ये नेहा से बिल्कुल भी मिलना जुलना नहीं चाहिए था, बिल्कुल भी एक साथ वीडियो नहीं बनानी चाहिए थी, क्योंकि कोयले की दलाली में हमेशा हाथ काले होते ही है। अब बात कर लेते हैं नीतू की और वो वॉइस की। तो नीतू ने आके वीडियो बनाई, उसके अंदर उसने बोली कि मुझे मतलब ब्लैकमेल किया जा रहा है, खुल के तो नहीं बोली, लेकिन क्या मतलब है ये बोलने का कि मेरी वॉइस है, इसके लिए मुझे डराया जाता है, मुझे धमकियां दी जाती है। तो इसका मतलब यही है कि उसकी वॉइस को लेके उसको ब्लैकमेल किया जा रहा था। अब वो वॉइस के अंदर क्या है क्या नहीं है, नीतू ने बोली है कि वो वॉइस अगर मेरे पास में रहती ना तो मैं अभी के अभी चला देती, लेकिन वो वॉइस मैं आप लोगों को बहुत जल्दी सुनाऊंगी। तो वो वॉइस किसी ना किसी के पास में तो है ना, जिससे नीतू लेके सुनाएंगी। और नीतू ने ये भी बोली कि मैंने बहुत अच्छे से दोस्ती निभाई, मैंने सच्चे दिल से दोस्ती निभाई, और मुझे आके इस तरह से दलाल, रूम में मिलवाने वाली, मनीषा का घर खराब करने वाली, ये सब मुझे बना दिया गया। ये बोल के वो रोई भी, जो कि मुझे तो बिल्कुल नहीं अच्छा लगा देख के। मतलब ये दोनों भाई बहन ने मिलके कितनों के साथ में धोखा किए, कितनों को यूज कर रहे थे, वो सारी चीजें आप लोग देख लो किस तरह से सामने आ रही है।
और फिर नीतू ने ये भी बोली कि मैं ये वीडियो तो मैं बना रही हूँ और आप लोगों को अब जो करना है कर लो, अब मैं नहीं पीछे हटने वाली हूँ, जो वॉइस चलानी है चला दो, जो दिखाना है दिखा दो। मतलब वो वॉइस को लेके ही नीतू डर के मारे इतने टाइम से चुप थी। अब वो वॉइस चलाने के लिए उसने खुलेआम इनको चैलेंज कर दिए कि तुम लोग चलाओ वरना तो मैं खुद चलाने ही वाली हूँ। तो बहुत जल्दी आप लोगों को वो वॉइस भी सुनाई देंगी। बाकी उसने ये भी बोली है कि मेरे हस्बैंड को नहीं पता है कि मैं ये वीडियो बना रही हूँ, जब उनको पता चलेगा तो मैं और मेरे हस्बैंड लाइव भी आएंगे और मैं सारा सच बताऊंगी। देख लो अब वो जो थोड़ी बहुत ढकी छुपी पड़ी थी ना, ये नेहा की, जो एक बदचलन औरत है जो किसी का घर खराब करी और आके बेशरम की तरह हंस हंस के वीडियो बना रही है। लक दी लानत है तेरे ऊपर, इतनी तू बेशरम औरत है, इतनी तू घटिया और गिरी हुई औरत है कि इतना सब कुछ हो जाने के बाद में तू हंस हंस के वीडियो बना के डाल रही है। कितनी भूख है ना तुझे डॉलर की, कितनी भूख है पैसे की। दूसरों को तुम लोग बोलते हो कि ये पैसे के लिए कर रहा है, ये पैसे का भूखा है, जबकि नीतू ने जो वीडियो डाली, नीतू ने बोली कि मैंने मोनेटाइजेशन ऑफ रखी हूँ, मुझे नहीं चाहिए इस वीडियो का, मुझे इस औरत के ऊपर बात करके नहीं चाहिए। और ये जलील औरत इतना सब वाईटी पे गंदगी होने के बावजूद ये आके नॉर्मल सा वीडियो बना रही है। वाह, इसको बोलते हैं बेशर्मी की हदें पार कर जाना। जो औरतों को आदत रहती है ना मर्दों के साथ में नाजायज रिश्ते बनाना और फिर अकड़ना और जताना कि हाँ मैंने बना ली, मैंने कर ली, अब तुझे जो करना है कर। सोचो ये वीडियो में इतना एटीट्यूड दिखा रही है, वीडियो में ये इस तरह का एटीट्यूड दिखा रही है, तो पर्सनल में जो लोग बोलते हैं कि मनीषा क्यों मिल रही थी, मनीषा क्यों चुप थी, तो सोचो पर्सनल में ये क्या-क्या करवाती होंगी सचिन के थ्रू मनीषा के साथ में। और फिर वही वीडियो के अंदर जो बेशर्मी से वीडियो बनाया गया है, अच्छा बड़े खुश हो रहे थे ना इन लोग के बच्चे को हम लोग डिलीवर करने के लिए जा रहे हो, तुम लोगों को शर्म नहीं आ रही है? किसी के घर की बेटी की जिंदगी खराब करके तुम लोग चले हो बच्चे को डिलीवर करने के लिए, तो तुम लोगों को ये डर नहीं लगा कि ऊपर वाला देख रहा है और वो लड़की जो रो रही है, जिसके दिल से बदुआएं निकल रही है, तो क्या तुम्हारे को तुम्हारे बच्चे को नहीं लगेंगी? बल्कि तुम लोगों को चाहिए था उससे पैर पकड़ के माफी मांगते, लेकिन नहीं, तुम लोग बहुत बेशरम और गिरे हुए लोग हो। चोरी तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। और वीडियो में क्या कहता है इसका भाई कि कुछ हो ना हो, अ, कॉल के ऊपर अगर किसी से बात करो ना तो रिकॉर्ड जरूर कर लिया करो, क्योंकि यहाँ पे ना लोग प्रूफ मांगते हैं, लोग रिकॉर्डिंग मांगते हैं। अरे डूब के मर जाओ तुम लोग दोनों भाई बहन, इतने तुम लोग जलील गिरे हुए हो कि अपने मुंह से आके कबूल भी कर लिए कि हाँ तुम लोगों की इस तरह की तरबियत है, इस तरह की तुम लोगों को, अ, तरबियत मिली है अपने बड़ों से कि पहले तो किसी के भी साथ में नाजायज रिश्ता बना लो और उसके बाद में ना आके अकड़ के दिखाओ।
और बताओ कि हाँ हमने तो ये रिश्ता बना लिए, अब हमारा पीछा छोड़ दो, हमें जीने दो। वाह, ये इनकी दादागिरी चल रही है भाई। बाकी जो सचिन और मनीषा का जो चैनल है उसके ऊपर बार बार कम्युनिटी आ रही है क्वेश्चन के साथ में, वोटिंग के साथ में कि मैं सारा सच बताऊं कि नहीं बताऊं, मैं लाइव लगाऊं कि नहीं लगाऊं। कम्युनिटी कभी लगाता है सचिन लगाता है, और मेरे ख्याल से सचिन ही लगा रहा है और पूछता है कि मैं सारा सच बताऊं, शुरू से लेके एंड तक के क्या क्या हुआ मैं बताऊं, और फिर बाद में कम्युनिटी डिलीट कर देता है, फिर से लगाता है, फिर डिलीट कर देता है। इससे देखो एक बात तो समझ में आ रही है कि वो नेहा को ही सुना रहा है कि क्या मैं सारा सच बता दूं, मैं सारा सच बता दूं, और फिर बाद में वो अब ये धमकी ही बोलेंगे, धमकी ही दे रहा है वो उसको। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आ रही है कि ये धमकी देने की भी क्या ज़रूरत है। सचिन को चाहिए कि एक वीडियो बनाए या लाइव लगाए और उसके अंदर अकेले बैठे और सारा सच प्रूफ के साथ में बताए और इस तमाशे को ख़त्म करो, क्योंकि ये तमाशे से भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, लोग परेशान हो रहे हैं। मैं हर पाँच दिन में आऊँगा और मैं कुछ ना कुछ सच बताऊँगा, क्या मतलब है पाँच दिन में आऊँगा कुछ ना कुछ सच बताऊंगा? भाई एक साथ सारा सच बताओ और इस घटिया औरत के चंगुल से निकलो, अपनी बीवी के ऊपर ध्यान दो, अपनी बीवी के ऊपर तवज्जो दो। जितना तुमने उसका दिल दुखाया है ना वो सही करने की कोशिश करो। लेकिन नहीं, सचिन अभी तलक के भी नेहा के चक्कर में है, इसीलिए वो कम्युनिटियां लगा लगा के उसको सुनाने की, उसको डराने की, उसको धमकियां दे रहे हैं और ये साफ नजर आ रहा है। और अगर मनीषा कर रही है ये कम्युनिटी का काम तो मनीषा के पास में क्या ही सच है, जितना सच है उसने बता चुकी है, और क्या सच बताएंगी। सारा सच तो सचिन के पास है ना, वही लगा रहा होगा, तभी तो वो इतना कॉन्फिडेंस से वहां पे वोटिंग पे लिए डाल रहा है कि बताओ मैं बताऊं कि नहीं बताऊं। खैर देखेंगे कि कब तक के सचिन अपना मुंह खोलता है और सारा सच बताता है ऑडियंस को आके। लेकिन अभी तो इंतजार है सारी ऑडियंस को नीतू का कि नीतू आके क्या क्या सच बताती है, नीतू आके किस तरह से इस औरत का मुंह काला करके गधे पे बिठाती है जिसके अंदर बहुत ज्यादा घमंड है पैसों का, बहुत ज्यादा घमंड है चैनल का। और जिस तरह से ये एक भाई को जो मुंह बोला भाई बनाई थी, जिसको राखी बांधती थी, उसके साथ में जिस तरह से इसका रिश्ता निकल के आया है ना, तो मुझे लगता है इसको खुद के जो सगा भाई है ना उससे भी थोड़ा सी दूर रहना चाहिए, क्योंकि ऐसी औरतों का ना कोई दीन ईमान नहीं रहता। ऐसी औरतें अपने सगे भाइयों को भी है ना इसी तरह से ट्रीट करती है। तो ये चिपकना चिपकना ना थोड़ा सी इसको अवॉइड करना चाहिए। इसकी भाभी को चाहिए कि अपनी आंखें खोले, वरना ये उसका भी घर खराब कर देंगी। बाकी एक बात और बोली गई थी कि बंद कमरे में अंदर क्या हुआ था उसका भी राज आज तलक के नहीं खुला है। तो जिस दिन नीतू ने मुंह खोली ना तो उस बंद कमरे का राज भी ओपन हो जाएगा, वो सारी सच्चाई भी वाईटी पे आ जाएंगी। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो कमेंट में भी नीतू को बहुत ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं। तो मेरी तरफ से यही रिक्वेस्ट है कि अगर के सच जानना है, एक घटिया औरत को पूरी तरह से एक्सपोज करना है, तो नीतू को ट्रोल करने की बजाय उसको सपोर्ट करो, उसका साथ दो, ताकि उसकी हिम्मत बने और वो सारी की सारी सच्चाई लेकर आए, वो वॉइस भी लेकर आए और वो बंद कमरे के अंदर कौन सा कांड हुआ था, कौन सी बात हुई थी, क्या हुआ था, वो सारा कुछ भी वो सच्चाई लेकर आए। तो ये ऐसे नहीं आएंगी। अगर के नीतू को जिस तरह से नीतू इस वीडियो में रोई है, जिस वीडियो का मैं जिक्र कर रही हूँ, तो वो साफ नजर आ रहा था कि वो टूटी हुई थी, वो हर्ट थी, वो बहुत ज़्यादा परेशान थी। तो अगर के आप लोग उसको सपोर्ट नहीं करोगे, उसको साथ नहीं दोगे, तो वो इसी तरह से हट रहेंगी, तो फिर वो क्यों बताएंगी सच। तो यहाँ पे ऑडियंस का थोड़ा सी यहाँ पे काम बनता है कि नीतू को सपोर्ट करो और उसको इतनी हिम्मत दो कि वो सच सामने लेकर आए। बाकी अफसोस होता है कि ऐसे लोग भी है दुनिया में, देख लो कि दूसरे का घर खराब करके और ऊपर से दादागिरी दिखाते हैं भाई। अब बताओ कि अगर कि ये नीतू को इस तरह से ना बोला होता तो नीतू कभी भी ये सारी बातें करती, लेकिन इन लोगों ने गलती भी खुद ही की, गुनाह भी खुद ही किया और फिर दूसरों को पोक भी कर रहे हैं, ट्रोल भी करवा रहे हैं ताकि वो आके सच बता देना। मतलब इतना किसी को ब्लैकमेल करना, इतना डराना सिर्फ और सिर्फ एक वॉइस को लेके। जब तुम्हारी बहन किसी शादीशुदा मर्द के पास में मुंह काला कर सकती है, तो अगर किसी ने कुछ बात की है तो वो तो बहुत छोटी गलती हो जाएंगी भाई। तो वो वॉइस में ऐसा क्या है जो तुम इतना डरा रहे हो? क्या वो वॉइस में उसने ये बोल दी है कि हाँ जाओ नेहा जाके सचिन के साथ में गुलछर्रे उड़ा लो, रूम में जाके कबड्डी खेल लो? शर्म नहीं आ रही है तुम लोगों को? हर किसी को इन लोग ब्लैकमेल कर रहे हैं, हर किसी को, और शर्म बिल्कुल नहीं आ रही है दोनों भाई बहन को। सच में बहुत गंदे गंदे लोग हैं। और वाईटी के जो डॉलर है ना, वो इंसान के अंदर से इंसानियत खत्म कर देती है, रिश्ते खत्म कर देती है, सिर्फ और सिर्फ व्यूज के लिए और डॉलर के लिए। तो जब कोई अपनी औकात दिखाता है ना, तो आप लोगों का काम बनता है, ऑडियंस का काम बनता है कि ऑडियंस उनको उनकी औकात दिखाए। तो जो लोग है ना अपने आप को कुछ समझने लग जाते हैं ना, उन लोगों को उनकी औकात दिखाओ, उनको अनसब करो और उनको देखना बंद करो, तब जाके इनको उनकी औकात पता चलेंगी। इनको पता चलेगा कि जो ऑडियंस है ना सर पे बिठाना जानती है ना, वो ऑडियंस जमीन में पटकना भी जानती है। तो सबसे बड़ी आवाज़, सबसे बड़ी ताकत ऑडियंस की होती है, जनता की होती है। तो इन लोगों ने जिसको जो गंद करना था, जो किसी के ऊपर जुल्म करना था और जिसको जुल्म सहना था, सबने सब कुछ कर चुके। अब आप लोगों की बारी है, आप लोगों का काम है इनको इनकी सही जगह दिखाओ। तो ये वीडियो यहीं तक थी। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।